Hello everyone, computer guru hub में आपका स्वागत है। मैं हूं sumit kumar nager और आज के जो सेशन मैं बनाने जा रहा हूं ये स्पेशली मैं अपने स्टूडेंट के लिए बना रहा हूं जो करंटली क्लास 11th में हैं और जिन्होंने computer science बस शुरू किया है। जो मैं आपका सिलेबस कवर अप करने जा रहा हूँ वो हम एज़ पर NCERT syllabus करेंगे, क्योंकि NCERT क्या होती है, आपके डिपार्टमेंटल बुक है, बाकी अलग अलग पब्लिशर हैं, अलग अलग राइटर हैं, सबकी अलग अलग बुक होती है, पर हमें जो काम करना होता है वो बेसिक्स करना होता है। तो चलिए सबसे पहले आपका जो सबसे बेसिक टॉपिक है आपकी क्लास का, और उससे पहले मैं आप सबका welcome करना चाहूँगा कि आप computer science जो है आपने चूज़ किया है उसके लिए मैं पहले ही वीडियो बना के डाल चुका हूँ कि अगर आप computer science लेते हैं तो आपके लिए जॉब की अपॉर्चुनिटी क्या क्या रहेगी और किस तरीके से आप अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं। तो चलिए करते हैं शुरुआत। सबसे तो आज जो हम टॉपिक कवर अप करने जा रहे हैं वो है introduction to computer system. तो जैसे हम शुरू करते हैं तो सबसे पहली चीज़ हमारे पास क्या आती है, सबसे पहला जो बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है वो होता है what is computer. तो computer है क्या एक्चुअल में? और आपने ये डेफिनेशन हमेशा से पढ़ते आए होगे, बहुत जगह पढ़ी होगी, या बेसिक में ये सबसे पहले ये डेफिनेशन रटा दी जाती है, बट इसका मतलब आज तक बच्चों को पता नहीं होता। तो सबसे पहले जो हमें बताया जाता है, computer is an electronic device that can be programmed to accept data, process it and generate the result. A computer along with additional hardware and software together is called a computer system. तो भाई ये बेसिक डेफिनेशन है, इसमें सबसे समझने वाले पहले की ज़रूरत क्या है। अगर मैं आपको रटाने की बात करूं या लिखने की बात करूं, आप लिख लोगे, पर जब तक आपको ये समझ में नहीं आएगी तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, चाहे बेशक से आपने कितना कुछ पढ़ रखा हो। तो सबसे पहले जो हमें बोला गया है, computer is an electronic device. Electronic device का मतलब क्या है, वो वाले सारे डिवाइसेस जो आज के टाइम पे चिप सर्किट के ऊपर काम करते हैं, या जिसमें भी कोई भी ग्रीन जो मदरबोर्ड देखा होगा आपने, जिसको PCB बोलते हैं, वैसा कोई बोर्ड होता है। फिर उसके बाद जो अगली लाइन है, that can be programmed. Programmed का मतलब क्या है, उसको मैं अपने अकॉर्डिंगली मैनेज कर सकता हूँ, उसको कोई एक्शन दे सकता हूँ, या किसी भी तरह का कोई भी उसके अंदर सॉफ्टवेयर डाल सकता हूँ कि वो ये प्रोग्राम करेगा या नहीं करेगा। टू एक्सेप्ट डेटा, क्योंकि computer ने है कुछ भी काम करना है वो हमेशा जैसा उसको बताया जाता है वैसा काम करता है। computer एक बहुत ही मतलब आपको कहें बुद्धू चीज़ होती है, जैसे गधे को लिए बोला जाता है ना स्टूपिड, तो computer सबसे ज़्यादा स्टूपिड होता है। उसको बस यही पता है कि ये चीज़ें आपने लेनी है और इसके ऊपर ये करना है। तो जो चीज़ें उसको यूज़र बताता है वो होता है डेटा।
उसको बोला जाता है एक्सेप्ट डेटा, और जिसको हम प्लेन लैंग्वेज में कहेंगे इनपुट। फिर दूसरा क्या है, प्रोसेस it. Process it का मतलब क्या हो गया कि वो अपनी तरफ से उसके ऊपर कोई ना कोई कैलकुलेशन लगाएगा, यानी कि आप उसको डेटा दे रहे हो, वो डेटा को समझेगा, उसको जो भी आपने उसके प्रोग्राम में डाला है कि उसने करना क्या है उसके अकॉर्डिंगली उसको कैलकुलेशन करेगा या जो भी काम करना है वो करेगा। और फिर उसके बाद वो क्या करेगा, जनरेट रिजल्ट, जो जनरेट रिजल्ट करके आउटपुट प्रोवाइड करवाएगा। यानी कि जहाँ आपने मान लो, जैसे मैं आपको बोलता हूँ कि आपने मेरे को 2 + 2 बताना है, 2 + 2 कितना हो गया, तो ये मान लो मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ 2 + 2 कितना हुआ, तो मेरी तरफ से इनपुट क्या हुआ, 2 + 2। और फिर अगर आपके लिए ये बोला जाए कि आप उसको ये आप मेरे को ये बताना है कि 2 + 2 = 4, तो जिस तरीके से आपने ये कैलकुलेट किया है कि 2 और 2 आप जोड़ के देखोगे तो जो जोड़ने की प्रक्रिया होती है, जो भी जोड़ने का प्रोसेस होता है वो आपके दिमाग में होता है, उसको कहते हैं प्रोसेसिंग। और फिर उसके बाद अगर आप मेरे को जो आंसर देते हो वो दे दिया आपने रिजल्ट, जैसे आपने मेरे को 4 बताया, तो ये क्या हो गया, एक आउटपुट हो गई। तो सबसे पहली चीज़ जो बेसिक चीज़ बोली जाती है तो computer is an electronic device. अगर मैं किसी भी इंसान की बात करूँ तो इंसान भी क्या होता है, एक computer होते हैं, बस उनके अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं होता, वो बायोलॉजिकल डिवाइस होता है। फिर उसके बाद क्या आता है, a computer along with additional hardware and software together is called a computer system. यानी कि कोई भी ऐसा सिस्टम जिसके अंदर एडिशनल hardware लगा होगा तो उसको बोलेंगे computer system. Computer system एक नहीं होता, बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन होता है। फिर उसके बाद मेरे पास अगला वर्ड आता है hardware क्या होता है और सॉफ्टवेयर क्या होता है। hardware ये होता है computer का वो भाग जिसको आप छू सकते हो वो hardware है, और computer का वो भाग जिसको आप छू नहीं सकते उसको सॉफ्टवेयर कहते हैं। और आज के टाइम पे जैसे क्या होता था, पहले फ़ोन जब सिखाया जाता था फ़ोन computer के थ्रू सिखाया जाता था, पर आज की जनरेशन ऐसी आ गई है कि अगर आपको computer सिखाना है तो पहले फ़ोन का एग्जांपल देना पड़ेगा। तो जैसे hardware का पार्ट लूँ तो hardware का पार्ट हो गया आपका जो फिजिकल फ़ोन है। फिजिकल फ़ोन के अंदर जैसे आपकी बैटरी आ गई, स्पीकर आ गए, टच स्क्रीन आ गई, बटन्स आ गए, वो सारे क्या है hardware का पार्ट। और सॉफ्टवेयर क्या है, उसके अंदर आपके अंदर कोई एप्लीकेशन डाली हुई है, यूट्यूब डाली हुई है, फेसबुक डाली हुई है, इंस्टाग्राम डाला हुआ है, तो वो आ गया आपका सॉफ्टवेयर पार्ट। जो ये सारा सिस्टम बनेगा उसको बोला जाता है computer system. इस लैंग्वेज में आप ये देखिए, यह आता है आपका Monitor जिसके ऊपर आपको डिस्प्ले दिखेगा, ये स्पीकर हो गए, ये स्पीकर हो गए, इसको Mouse कहते हैं, ये Keyboard है, ये प्रिंटर, ये हेडफोन है। और जो सबसे गलत बात ये चाहे मैं आपको बताऊं, ये अगर अभी आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से जैसे आपने पढ़ना शुरू किया है तो आप इसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट बोल सकते हो। ये आपको स्कूल की किताबों में भी पढ़ाया जाता है कि ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है। बट अगर आप आगे फर्दर स्टडी करते हो, आप computer के अंदर मास्टरी करते हो या पीएचडी करते हो, तो आपको ये पता चलता है कि हर एक डेफिनेशन का एक पर्टिकुलर मतलब होता है। तो खाली इस चीज़ को, ये आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहना गलत होता है, बट आपका सिलेबस ये एक्सेप्ट करता है, तो आपने अभी इसको सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहना होता है। एक्चुअल में ये कैबिनेट होता है। सीपीयू क्या होता है वो अगले वाले आने वाली क्लासेस में मैं आपको दिखाऊंगा, या फिर मैं आपको अभी एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। जैसे मैं ये बोलता हूँ सीपीयू के प्लेस पे मैं अगर आपको ये बता दूँ माइक्रो प्रोसेसर, अगर हम सर्च करते हैं तो एक्चुअल में क्या होता है, जो आपका सीपीयू होता है वो एक ऐसी चिप होती है, ये वाली जो चिप है हमारे पास, बस ये होता है सीपीयू और इसको बोला जाता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। और जो आपने जैसे कभी नाम सुना होगा i3, जैसे ये i3 processor होता है, ये होता है, ये एक 3 बाई 3 सेंटीमीटर की चिप होती है, बहुत छोटी चिप होती है। ये आपको देखिए सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में ये दिखेगा, पर ये एक छोटी सी चिप होती है 3 बाई 3 की, बस इतना सा होता है आपका सीपीयू। तो फिर अगर हम आगे और बात करते हैं तो ये तो हो गया जो आपको फिजिकली दिखता है, जिस चीज़ को सारी चीज़ें समझ सकते हो। पर हमारे अंदर जब हम पढ़ते हैं तो हमें फिजिकल एम्बॉडी के प्लेस पे हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें लॉजिक के थ्रू समझाई जाती हैं। एक फ़्लो चार्ट होता है, फ़्लो चार्ट जैसे भी आप आगे स्टडी करेंगे तब समझ में आएगा। जैसे आपको कोई भी एक बॉक्स बना दिया या प्लान बना देते हैं, उसको छोटे तरीके से कैसे समझाया जाता है। तो computer का ये मॉडल है, ये बहुत छोटी क्लासेस में पढ़ाया जाता है, इसका नाम नहीं बताते। ये होता है Von Neumann computer model. इसके अंदर बताया जाता है आपका computer जो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, वो ये सारी यूनिट होती है। जैसे ये एक आपका बीच में बक्सा हो गया, फिर हमारे पास क्या होता है, कुछ input device होते हैं और कुछ आउटपुट डिवाइस। Input device क्या करेंगे, जो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को वैल्यूज़ देंगे कि तुम्हें अगर काम करना है तो इन चीज़ों के ऊपर काम करना है। फिर ये उसको प्रोसेसिंग करेगा, प्रोसेसिंग में इसकी कंट्रोल यूनिट की ज़रूरत पड़ेगी और अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट की ज़रूरत पड़ेगी। कंट्रोल यूनिट क्या करेगी, कंट्रोल यूनिट ये चीज़ें डिसाइड करेगी कि अगर कोई भी मेरा डेटा है या कोई भी नंबर है वो किस तरीके से आगे पीछे होंगे। अर्थमेटिक का होता है जमा घटा गुना भाग, बस ये 5 ऑपरेशन होते हैं, इसके अलावा कोई ऑपरेशन नहीं होता। अगर आपको जमा घटा गुना भाग करना आता तो आप computer प्रोग्राम आसानी से बना सकते हो। फिर आती है मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट का काम क्या हो गया कि computer अगर कोई भी चीज़ है, अगर मैं आपको बोलूँ 2 + 2 4 होते हैं या a + b² का फॉर्मूला क्या होता है, तो वो क्या करते हो आप अपने दिमाग में स्टोर करके रखते हो। तो computer भी ऐसे ही चीज़ें स्टोर करके रखता है और जहाँ वो चीज़ें स्टोर करके रखता है उसको बोलते हैं मेमोरी यूनिट। फिर आते हैं हमारे पास आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइसेस का मतलब क्या होगा, सबसे पहले computer ने क्या किया, यूज़र से डेटा लिया, यहाँ से डेटा लिया, उसको प्रोसेस किया और जहाँ पे वो मेरे को रिजल्ट दिखाएगा, जिस चीज़ के ऊपर रिजल्ट दिखाएगा उसको बोला जाता है आउटपुट डिवाइस।
तो आगे प्रोसीड करते हैं। सबसे पहले input device, the device through which control signal are sent to a computer are termed as input devices. Language पे जाओगे तो लैंग्वेज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगेगी, आपको समझ में नहीं आएगा, बट इसका सिंपल सा मतलब ये है, वो कोई भी डिवाइस जिसके थ्रू मैं computer को ये बताऊंगा कि उसने काम क्या करना है। अगर मैं मान लो Keyboard से ए टाइप करता हूँ तो computer के पास मैं ये इंस्ट्रक्शंस भेज रहा हूँ कि उसने ए लिखना है, या Mouse से कोई लेफ़्ट क्लिक या राइट क्लिक करता हूँ, या कोई और माइक से अंदर अगर मैं आवाज़ भी दे रहा हूँ तो ये एक input device है, यानी कि computer का मैं ये बोल रहा हूँ, जो मैं बोल रहा हूँ वो अपने सिस्टम में वो रिकॉर्ड कर रहा है। फिर इनके आ जाते हैं input device के एग्जांपल। Keyboard आपने देखा होगा, Mouse आपने सुना होगा, Scanner वो होता है जिससे हम फोटो स्कैन करते हैं, Joystick गेम खेलने के लिए यूज़ होता है, Light Pen अगर आप बहुत बड़ा कभी कोई वेबिनार देखा है या इंटरनेशनल काइंड ऑफ सेमिनार देखा है तो वहाँ पे Light Pen का यूज़ किया जाता है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में। Digitizer अगर आप किसी भी बैंक में जाते हैं, बैंक में आपने देखा होगा कि कोई भी वैल्यूज़ कैसे डालनी है तो उसके लिए यूज़ होता है। Microphone सिंपल हमारा इन शॉर्ट ये माइक बोला जाता है। Magnetic ink character recognition MICR, इसको यूज़ किया जाता है बैंक में सिग्नेचर चेक करने के लिए। Optical Character Reader OCR, इसको यूज़ किया जाता है जैसे अगर आप ऑप्शन वाली कोई भी सीट भरते हो तो उसको डेटा रीड करने के लिए कि उसने कौन सा ऑप्शन सही लगा रखा है या नहीं लगा रखा। Digital Camera से फ़ोटो लेते हैं। Paddle आपको बाद में बताऊंगा। Steering Wheel गेम खेलने के लिए यूज़ होता है। Gesture recognition devices, जैसे अगर हमारे पास आज वर्चुअल रियलिटी आती है जहाँ पे हमारे सिर के ऊपर कोई मास्क लगा देते हैं और हाथ में दो बटन दे देते हैं और हमें लड़ना होता है या कुछ भी करना होता है तो उस टाइम पे इनकी ज़रूरत पड़ती है। Light Gun, ये आपने गेम खेला होगा जब यूज़ होता है। Touch Pad, अगर आपके इसका एग्जांपल दूंगा, अगर आपके एंड्रॉयड की स्क्रीन भी है तो वो भी एक Touch Pad है और वो भी क्या है, एक input device है। Remote कोई भी मैं वॉल्यूम अप करता हूँ या डाउन करता हूँ। Touch screen भी इसी का ही एग्जांपल है। VR virtual reality का सिस्टम होता है। Webcam से वो मेरी फ़ोटो लेगा। और Biometric Devices जहाँ पे लगते हैं जहाँ पे आपका बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होता है, जैसे कई बार दरवाजे होते हैं, कोई भी मूवीज़ में देखा होगा कि वो जब तक हाथ नहीं लगाते या फिंगर नहीं लगाते तब तक दरवाजे नहीं खुलते। फिर उसके बाद आता है आउटपुट डिवाइस। आउटपुट डिवाइस की अगर बाय डेफिनेशन जाओगे, the devices that receive data from a computer system for display, physical production etcetera. तो भाई ये बेसिक है, ये आपने बेसिक याद रखनी है, बट समझने के लिए आपने क्या करना पड़ेगा, आउटपुट डिवाइस वो डिवाइसेस होते हैं जिनके थ्रू computer मुझे ये बता सकता है कि उसने जो मैंने जो input दिया था उसने प्रोसेसिंग करने के बाद क्या दिखाया है, तो वो जहाँ पे दिखाएगा उसको कहते हैं आउटपुट डिवाइस। इसके एग्जांपल में क्या आ गया, सबसे पहले Monitor है। Monitor क्या होती है, computer स्क्रीन। ये भी चार तरह के होते हैं, CRT, LCD, LED and plasma monitor.
CRT आपने देखा होगा, जो पहले वाले टीवी आते थे जिसके पीछे बड़ा बक्सा होता था उसको CRT हो गए थे। LCD उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन I, LED जो करंट पे Monitor चल रहे हैं, और प्लाज्मा Monitor जो है अभी आपके जैसे कोई नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर बना हुआ है, ये चीज़ें आपको बाद में समझ में आएंगी, प्लाज्मा Monitor. फिर प्रिंटर जाता है, ये Monitor मेरे को क्या देगा, सॉफ्ट फॉर्म में देगा। सॉफ्ट फॉर्म का मतलब है जिसको मैं टच करके नहीं देख सकता। प्रिंटर अगर मेरे को आउटपुट देगा तो वो हार्ड फॉर्म में देगा। हार्ड फॉर्म का मतलब क्या है, जिसको मैं टच कर सकता हूँ। इसकी भी कैटेगरी होती है दो, एक होता है इम्पैक्ट प्रिंटर और एक होता है नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर। ये आगे जाके मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, फिलहाल आप इतना समझ लीजिए कि ये होता है। फिर उसके बाद प्रोजेक्टर, जहाँ पे मैं प्रोजेक्टर से चला के कोई मूवी दिखा सकता हूँ। स्पीकर भी एक आउटपुट डिवाइस है, क्योंकि अगर आप कोई सॉन्ग प्ले करते हो तो आपने computer को दिया है इनपुट सॉन्ग, वो क्या करेगा, उसको प्रोसेस करेगा और उसको आपको चला के दिखाएगा कि आपने जो फाइल भेजी थी उसमें ऐसे ऐसे साउंड थे। फिर प्लॉटर आपको शायद नहीं पता होगा, पर जैसे हमारे फ्लेक्स प्रिंटिंग होती है जहाँ पे बड़े बड़े पोस्टर बनाए जाते हैं तो वो प्लॉटर के थ्रू बनाए जाते हैं। तो फ़िलहाल बेसिक introduction में इतना ही है। सो ये पहला लेक्चर था, इसके बाद मैं आपके करंटली और लेक्चर बनाऊंगा और जितनी भी सारी चीज़ें हैं वो आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो अगर इसके लिए रिगार्डिंग कोई भी डाउट होता है इस क्लास के अंदर, तो जो आगे है हम वो क्वेश्चन आंसर सेशन करेंगे, या आप जो भी है इसमें अगर कोई भी डाउट होता है तो उसको कमेंट कर सकते हैं। कमेंट करने के बाद मैं रिप्लाई करूँगा। तो जो हमारा 1.1 सेक्शन था, तो 1.1 सेक्शन यही ख़त्म होता है।